तो वेलकम टू क्रेग जी के ट्रिक्स क्रेग जी के ट्रिक्स में आप लोगों का स्वागत है तो क्रेग जी के ट्रिक्स के इस वीडियो में आज तारिक है 2 दिसंबर तो 2 दिसंबर से जितनी भी important current affair की news है वो आज हम discuss करेंगे और उनसे related जो भी important facts होंगे वो हमें आपको साथ के साथ बताता हुआ चलूगा तो इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखेगा क्योंकि last week में आप लोगों से 2 important questions पूछूँगा उनके answer आपको comment box में देने है अगर आप इस वीडियो का PDF डाउनलूड करना चाते हो तो उसका link मेंने description में दे दिया है तो Craig GK Tricks पे आज का वीडियो शुरू करा जाए तो आज का हमारा पहला प्रशन है हाल ही में किसे ISSF का सर्वोच सम्मान दिया गया है तो इस प्रशन का सही उतर होगा option C अबिनाव बिंदरा को अब सबसे पहले आपके लिए ISSF की full form important बनीगी क्या होती है International Shooting Sports Federation तो अभी हाल ही में अबिनाव बिंदरा को ISSF द्वारा सर्वोच सम्मान से सम्मानित किया गया है अब आपके वाई में चल रहा होगा कि Blue Cross सम्मान पाने वाले पहले भारतिय बन गए है तो ये question आपके लिए very very most important बनता है आप इसको important mark कर लेना क्या आपको पता है 2008 में हुए थे Olympic कहाँ पे हुए थे Beijing में तो Beijing के Olympic में अभीनाव बिंदरा ने gold medal जीता था और आज तक Olympic में 10 meter air rifle में gold medal जीतने वाले वो एक मातर भारते हैं उसके बाद 2010 से 2014 तक ISSF athlete के वो सदसे रहे उसके बाद 2014 से 2018 तक वो ISSF के अध्यक्स बन गए थे और जब वो अध्यक्स के रूप में काम कर रहे थे तो उनके उत्करष्ट सेवाओं के लिए ही उन्हें ये सम्मान दिया गया है कौन सा वाला Blue Cross अब आपके माइन में चल रहा होगा अगर वो 2014 से 2018 तक ISSF के अध्यक्स थे यानि कि अब अध्यक्स कोई और होंगे तो वो अध्यक्स कौन है तो अमेरिका के एक निशाने बाज है Camberley Road वो है ISSF के अध्यक्स इस वक्ट और मैं आपको एक कुछ चीज बता दू अभिनाव बिंद्रा के बारे में कि इन्हें 2016 में राष्टपती के बटन और Diploma of Honor से सम्मानित भी किया गया है तो ये इस very important question से आपको क्या आयाद रखना है अभिनाव बिंद्रा का नाम जिने मिला है Blue Cross सम्मान बढ़ते हैं अगले प्रशन की और तो हमारा अगला प्रशन है हाल ही में विश्व 8 से दिवस कब मनाया गया तो इस प्रशन का सायूत्तर है option C 1 December को तो हर साल HIV AIDS महामारी के बारे में जाग रुकता फिलाने के लिए हर साल 1 December को विश्व 8 दिवस के रूप में मनाया जता है अच्छा तो इस बार के World AIDS दिवस की थीम आपके लिए important बनेगी थीम क्या है? Know your status अच्छा तो इस 1 December को एट्स दिवस के रूप में मनाने की शुरूआत कब हुई थी? तो फिर आंसर होगा 1988 को और किसके द्वारा शुरू किया गया था? WHO World Health Organization के द्वारा और आज क्या चल रहा है? 2018 और यह शुरू हुआ था 1988 को मतलब कल जो 1 December को हमने विश्व 8 दिवस मनाया उसको पूरे 30 साल हो गया है अच्छा तो यहां से इसी पॉइंट से जोड़ी भी एक और important news में आपको बताता हूँ हाल ही 29 नवंबर को UNICEF ने एक report जारी की है और उस report का नाम क्या था? Children, HIV and AIDS The World in 2030 तो इस report में बताया गया है कि 2017 में भारत में 0 से 19 वर्ष के 1,20,000 बच्चे ऐसे हैं जो HIV के साथ पाए गए यानि कि उन बच्चों को HIV है 1,20,000 बच्चों को अब देखो December का महिना शुरू हो चुका है तो हमारा rule क्या है? जैसे जैसे महिने में आगे बढ़ते जाएंगे नए-नए important days होंगे हमारी news में जुड़ते जाएंगे और हम हर important day पे पुराने वाले important days को recall करते हैं जो उस महिने के होते हैं तो December महिने का पहला important day जुड़ चुका है अब जैसा नया अगला day आएगा हम इसको recall करेंगे तो आप इसको याद रखना 1 December विश इड दिवत बढ़ते अगले प्रशन के और तो हमारा अगला प्रशन है हाल ही में भारत का पहला उल्लू महत्सव कहां आयोजित किया गया तो इस प्रशन का सयूतर है option A पुने में तो अभी हाल ही में 29 और 30 नवंबर को देश का पहला उल्लू महत्सव नाम क्या था भारतिय उल्लू महत्सव पुने में आयोजित किया गया अच्छा तो अब इस भारतिय उल्लू महत्सव को मनाया किसने यानि किसका आयोजित किसने किया वही हमने देखा कहा मनाया पुने में और किसने मनाया ELA Foundation नाम की एक NGO ने, अब प्रशनी बनता है कि ये मनाया क्यों जाता है, अब ये भी तो पता होना चाहिए कि मनाया क्यों जाता है, इस महुत्सव को मनाने का उद्देश ही क्या है, तो उल्लों के बारे में जागरुकता पेदा करना, लोगों में उल्लों को ल आपको बताना है, वो कौन से नंबर के राष्टपती थे, तो आगे पढ़ने से पहले मैं आपको बता दू कि जिन जॉर्ज बुश के बारे में आप लोग सोच रहे हो, ये वो नहीं है, ये उनके पिताजी है, रुको, मैं आपको समझाता हूँ, ये जिनका निदन हुआ ह उनका नाम था George H.W. Bush, यानि कि George Herbert Walker Bush, ये अमेरिका के 41 नंबर के राष्टपती थे, तो इनका हुआ है निदन, ये जिनका फोटू देख रहे हो, ये हैं वो जिनका निदन हुआ है, और जिनने आप George Bush के नाम से जानते हो, वो इनके बेटे हैं, उनका नाम क्या है George W. Bush, या से नंबर के राष्टपती थे, तो 43 नंबर के राष्टपती थे, अब जिनका देख हुआ है, उनकी हम बात कर लेते, ये जो George H.W. Bush, जिनका निदन हुआ है, वो अमेरिका के हितिहास में, सबसे लंबे समय तक जीवित रहने वाले राष्टपती बन गये हैं, अभी जब इ में किसे Freedom of Paris Award से वंचित किया गया है, तो इस प्रशन का सही उत्तर है Option A, Ang Sang Suki, तो अभी हाल ही में म्यानमार की नेता Ang Sang Suki को, रोहिंग्या मुशलमानों का जो मुद्दर चल रहा था, उसके कारण Freedom of Paris Award वापस ले लिया गया है उनसे, तो Ang Sang Suki ये पुरुसकार लोटाने व वापस ले लिया गया था, जब ये लिये गया थे तब मैंने आपको बताया था, और अब इनसे क्या लिया गया है, Freedom of Paris Award वापस ले लिया गया है, तो Ang Sang Suki की बात हो रही है, जो कि म्यानमार की स्टेट कांसलर है, तो म्यानमार को आप मैप में देखिए, ये रहा म्यानमार, Capital क्या है, Napidu, Currency क्या है, क्यात, और State Council कौन है, Ang Sang Suki, Burma, पहले म्यानमार का ही पुराना नाम था, तो ये भी आप याद रखना बढ़ते हैं अगले प्रशन की और, तो हमारा अगला प्रशन है, हाल ही में किसने CII Agrotech India 2018 के 13 संसकरन का उधगाटन किया है, तो इस प्रशन का सही उतर होगा Option A, रामनात कोविंद, तो अभी हाल ही में राष्टपती रामनात कोविंद ने CII Agrotech India 2018 का उधगाटन किया है, मैंने ये न्यूज आपको पहले भी बताई थी, कब बताई थी जब इसका अनॉंस्मेंट हुआ था कि हमारे राष्टपती रामनात कोविंद ज जी इसका उधगाटन करेंगे, आप जब उधगाटन कर दिया गया है, मैं फिर आपको बता रहा हूँ, तो यहाँ पर CII की भी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, Confederation of Indian Industries, तो ये इसका तेरवा संस्क्रन है, और दूसरा इंपॉर्टेंट प्यश्निक्ता बनेगा कि इसका उधगाटन तो हमारे राष्टपती जी श्री रामनात कोविंदी जी ने किया है, लेकिन उधगाटन किया कहाँ पर है, तो आपको आपको बताता हूँ, क्रशी के शेत्र को बहतर सुविधाएं कैसे प्रदान की जाए, उसके लिए ये कारेकरम है, तो CII Agrotech India 2018 के भी उधगाटन किस ने किया, हमारे राष्टपती ने, कहाँ पर किया, तो चंदीगड में किया, ये इसका कौन सा संस्क्रण था, तो तेरवा संस्क्रण था, तो ये सब चीज़े आप याद रखेंगे और बढ़ते हैं अगले प्रशन की और, तो हमारा अगला प्रशन है, हाल प्रशन यहां से ये बनेगा, कि इस होनबिल फेस्टिवल का उधगाटन किया तो किया किसने, ये भी तो पता होना चाहिए, तो हमारे ग्रह मंतरी राजनात सिंग ने, और अभी दो दिन पहले मैंने नागालेन से सम्मधित आपको एक करन्ट अफेर्स बढ़ाया था, कि प प्रशन से इतनी जानकारी लेते हैं और बढ़ते अगले प्रशन कियो, तो हमारा अगला प्रशन है, हाल ही में ISSF के उपाध्यक्स किसे न्यूक्त किया गया है, तो प्रशन का सयुतर होगा ओप्शन D, रनिंदर सिंग, तो ISSF की फुल फॉर्म हमने फ़र्स आले क्यूशन म अध्यक्ष भी है, अब बात हुई है, ISSF की यानि कि इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन की तो इसकी स्थापना हुई थी 1907 को, हेड़क्वाटर इसका है म्यूनिच जर्मनी में, तो इस प्रशन से आपको याद रखना है, ISSF के उपाध्यक्स कौन बन गए है रणिंदर सिंग, बढ़ते हैं अगले प्रशन की और, तो हमारा अगला प्रशन है, हाल ही में जारी अमेरिकास टॉप 50 वुमेन इंटेक नामक सूची में कितनी भारतिय शामिल है, तो इस प्रशन का सयूतर होगा उप्शन C, चार भारतिय है, तो अभी हाल ही में फॉप्स अमेरिकास टॉप 50 वुमेन इंटेक नामकी एक सूची जारी की है, जिसमें अमेरिका में टेक्नोलोजी सेक्टर में 50 दिगज महीलाओं को रखा गया है, और उन 50 में से 4 भारतिय मूल की महीलाओं है, तो उन 4 के नाम क्या है, वो भी आपको पता होना चाहिए, पद्व शरी वारियर, कोमल मंगतानी, नेहा नार खेडे, कामाक्षी, शिवराम, क्रशनन, तो ये जो अमेरिकास टॉप 50 वुमेन इंटेक नामकी सूची है, ये जारी की है, फॉप्स ने, तो फॉप्स कोई बारे में जानते है, फॉप्स एक अमेरिकन बिजनिस मेकजीन है, जो टेकनो साइन्स, पॉलिटेक्स आधी पर रिपोर्ट जारी करती है, हेड़कॉर्टर है इसका न्यूजर्सी में, फॉप्स बढ़ते हैं अगले प्रशन के और, तो हमारा अगला प्रशन है, हाल ही में कौन अनात बच्चों की तसकरी को दास प्रथा मानने वाला पहला देश बन ग अनात हाले होते हैं वहाँ पर उनको बढ़ती करा दिया जाता है, और वहाँ पर होता क्या है, जो बड़े बड़े लोग होते हैं, रियाइसी लोग होते हैं, इन अनात हाले हो को पैजा वगरा चगासा दान कर देते हैं, तो कुछ लोग, कुछ लालची लोग इसे गलत तर और कई बार एक्जाम में पूछा गया है कि Australia का most populated city कौन सा है तो आंसर होगा ये Sydney और कई बार ये पूछा गया है कि Great Barrier Reef कहां पर इस्थित है तो इसका आंसर भी क्या होगा Australia बढ़ते हैं अगले प्रशन क्यों तो हमारा अगला प्रशन है अगर ये दूसरी तेजस है तो पहली कब चली थी और किसके बीच में चली ती ये भी तो पता होना चाहिए तो पहली तेजस चली थी 2017 में और मुंबई और गोवा के बीच में चली थी अग दूसरी तेजस चलेगी चन्नई और मदुरे के बीच में तो सबसे important प्रशन यहाँ पर एक और बनता है कि इसके coaches कहां पर बने हैं क्योंकि ये important क्यों बताया है क्योंकि अभी हाल ही में कुछ दिन पहले एक exam हुआ था और उसके पहले एक news आया थी train 18 वाली आपने भी पड़ी होगी जो बिना engine की हमारी पहली train थी उसके बारे में exam में पूछा गया कि इसके जो coaches है वो कहां बने इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो आपकी तेजस है दूसरी तेजस इसके coaches कहां बनेते वो भी आपके लिए important बनेगा तो कहां बनेते भाया चेन्नई में बने थ factory है वहाँ पे इसके coaches तयार हुए थे तो बढ़ते हैं अगले प्रशन की और तो हमारा अगला प्रशन है हाल ही में किन देशों ने मिलकर एक नए व्यापर समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं तो इस प्रशन का सही उतर होगा option D all सभी USA, Mexico और Canada ये सभी की सभी ने मिलकर के तो तो जो अमेरिक की जो उतर अमेरिकी मुक्त व्यापार समझोता है यानि कि नाफटा है ये उसकी जगे लेने वाला है अब बात हुई है USA, Mexico और Canada की तो USA को तो हम देख चुके हैं हमने कली देखा Mexico और Canada की बात करते हैं Capital है Mexico की Mexico City और Currency है Mexican Peso Canada की बात करेंगे तो इसकी Currency है Canadian डॉलर और इसका Capital है Ottawa बढ़ते हैं अगले प्रशन की और तो हमारा अगला प्रशन है हाल ही में आई वेश्विक पोशन रिपूर्ट के अनुसार कूपोशन के मामले में भारत का इस्थान क्या है तो इस प्रशन का सई उतर होगा Option A, First पहला इस्थान तो अभी हाल ही में ज तो अब हमारी लास्ट वीडियो के कुछ के प्रशन देखते हैं तो प्रशन पहला था हाल ही में किसे सर्वोच फ्रेंच नागरिक समान से सम्मानित किया गया है तो इसका अंसर होगा अजीम प्रेम जी अगला प्रशन क्या था हाल ही में किसने Forbes India Leadership Award 2018 जीता है तो इसका भी वीडियो के प्रशन हम देखते हैं तो आज के वीडियो के कुछ के प्रशन हम देखे उससे पहले में लोगों को बता दो जो इसे पहली बार देख रहे हैं हम डेली दो कुछर आप से पूछते हैं दो क्यों पूछते हैं एक प्रशन होता है पिछले तीस दिनों में से कहीं से भी ऐसा ग्यों करता हूँ क्योंकि देखो कलका तो सबको याद एरता है लेकिन आप कोशिश करते हैं यह चेक करने के कि आपको पुराना वाला भूल रहे हो कि आपको याद भी है और कोशिश करा करो आप उसका अंजर लिख के दो आप यह मत सोचा करो कि आपका टाइम वे किशन में आपके कवर करा दूगा और आपको पता भी नहीं लगेगा सारे किशन के आप अंसर लिख लिख के उसको याद कर चुके होगे इसलिए मैं कहता हूँ चितना आप लिखोगे उतना आप सीखोगे लिखो और सीखो तो कोशिश करा करो अगर extra facts भी आपको पता हो तो को लिखा गरो क्योंकि आपको पता भी नहीं लगेगा सारे किशन में आपके important लिख लिख के आपसे याद कर वा लुगा में तो आज की कुछ की प्रशन हम देखते हैं जिसमें पहला प्रशन आपका क्या है हाल ही में कहां पे hockey world cup 2018 का उधगाटन किया गया है इसके option ये रह है आप सही option comment box में लिख के बताईएगा अब जिन लोगों ने अभी तक इस channel को इस video को like नहीं किया है सबसे पहले तो इसे like करें और इसे share करना बिलकुल मत भूलिएगा अपना whatsapp अपना facebook अपना instagram जो भी आप use करते हैं अपने friend circle में इसे share जरूर कीजिएगा और से आप मे करेंग जिएगे ट्रिक्स